Hello Friends, Welcome to Manasvi Exam Solutions Friends say, Video HTAT PRT exam related है जिन students ने exam दिया था तो वो अपनी official answer की के according answer चेक कर सकते हैं और जिन students ने exam नहीं दिया था जो in future CTAT या HTAT का exam देने वाले हैं वो देख सकते हैं कि इस exam में किस तरह के question पूछे गए थे इस exam में जो 1 से 60 तक question पूछे गए थे जो कि Child Development and Pedagogy और Hindi और English Language से related थे उनकी वीडियो में upload कर चुकी हूँ और इस वीडियो में हम 61 से और 150 तक के question डिसकस करेंगे Question number 61 ये mathematics से related है अमीत ने एक परिक्षा में 114 अंक प्राप्त किये और वह 35 अंक से अनुत्रीन हो गया ये परिक्षा में उत्रीन होने के लिए 35 अंक की अवशक्ता हो तो पुर्णांक ज्यात करें तो इसका correct answer होगा fourth 600 Next है पंदरा व्यक्तियों के एक समूं में 7 हिंदी पढ़ते हैं 8 अंग्रेजी पढ़ते हैं और 3 इन में से कोई भी भाशा नहीं पढ़ते हैं कितने व्यक्ति हिंदी और अंग्रेजी दोनों पढ़ते हैं तो इसका correct answer है second तीन Next है एक पुरुस क्योरिंगित करते हुए एक महिला बोली इसकी माता मेरी माता की एक मातर पुतरी है महिला उस पुरुस से किस परकार संबन्दित है तो ये होगा माता यदि पूरव दिशा उत्तर पश्चिम हो जाए पस्चिम दिशा दक्शिन पूरव हो जाए और इसी तरह सभी दिशा आंस में अपस में अपना स्थान बदल ले तो उत्तर दिशा कौन सी दिशा हो जाएगी ये सभी अंसर ओफिश्यल अंसर की के according है नेक्स्ट है यदि किसी बिन के अंस में 200 परतिशत की वरधी कर दी जाए तथा हार में 350 परतिशत की वरधी कर दी जाए तो 5 बिटे 12 प्राप्त होता है मूल बिन ग्याद करें इसका correct answer है second next reasoning का question है किसी संकिति भाशक में बिट को U B F C कहा जाता है काम को N M B D कहा जाता है उसी भाशया में शोर को क्या कहा जाएगा तो इसको कहा जाएगा F S P T next animal की श्रंखला को पूरा कीजिए यह जो series दी हुई है B G H K L O P S तो next होगा T W एक कार 690 किलोमेटर की दूरी 30 गंटे में तै करती है तो उसकी ओसत चाल क्या होगी 23 किलोमेटर परती गंटा next है पांच करमागत समसंख्याई करमशय A B C D और E का ओसत 74 है तब संख्या C तथा संख्या E का गुणनफल क्या होगा यह होगा 5772 next है एक व्यक्ति तथा उसके पुत्र की ओसत आयू 40 वर्स है उनके आयू का नुपात 11 नुपात 5 है तो पुत्र की आयू क्या होगी वो होगी 25 वर्स next है गड़ी की दोनों सुया एक दिन में कितनी बार अती व्यापन करेगी तो यह करेगी 22 बार यदि शब्द फ्रेंड के परतेक अक्षर को उसके वरंड कर मनुसार जमाया जाये तो कितने अक्षरों के स्थान एपरिवर्थित रहेंगे तो इसका करेक्ट अंसर है third next है एक करेंटीन में साथ दिनों के लिए 56 किलोग्राम चावल की अवशकता होती है तो अपरेल तता मई महा में कुल मिला कर कितने किलोग्राम चावल की अवशकता होगी वो होगी 488 किलोग्राम एक तस्वीर की और इशारा करते हुए विशाल ने कहा यह मेरे दादा जी के एकलोते पुत्र की बहन है तो बताए यह तस्वीर वाली महिला विशाल से किस परकार सब्बंदित है तो वो है बुग्रा दीगई श्रंखला को उसके करम के आधार पर पूरा करें तो इसमें जो नेक्स्ट नंबर होगा वो होगा 75 एक व्यक्ती 8000 रूपे 15% वर्शिक दर से 3 वर्स के लिए उधार लेता है उसे कितना साधरन ब्याज चुकाना होगा उसे चुकाने होगे 3600 रूपे नेक्स्ट कोस्टिन है जब इसको सोल करेंगे तो इसका अंसर आएगा 9 एक आयत की लंबाई उसकी चोड़ाई की तीन गुनी है यदि इस आयत का छेतरफल 147 वर्ग मिटर हो तो इसका परिमाप ग्यात करें वो होगा 56 मिटर दिये गे चार विकल्पों में से तीन किसी परकार से समान है तथा अपना एक समू गनाते हैं वह है एक विकल्प कौन सा है जो इस समू में नहीं आता वो होगा बासूरी हर्याना साहित्य अकादमी की पत्रिका है तो यह है हरी गंधा तिलियार जील कहां आवस्थित है यह है रोत्तक में हर्याना की तेरवी विदान सभा के अध्यक्ष कौन थे यह थे कवरपाल और इनको भी नए मंत्री मंडल में शिक्षा मंत्री बिनाया गया है नेक्स कोस्चन मैथेमेटिक से रिलेटिड है एक लाख साथ हजार रुपय का दो वर्स में दस परतिशत वार्षिक दर से छे माई दे चकरवर्ती ब्याज कितना होगा यह होगा 34,481 रुपय एक तिरबुजाकार पलाट की बुजाओं का नुपात 357 है और इसका परिमाब 300 मीटर है तो इसका छेतरफल होगा इसका correct answer है third next question में 2.P और क्यू है इनके बीच का distance पुछा हुआ है तो वो होगा under root x2 minus y2 का whole square plus x1 minus y1 का whole square third इसका correct answer होगा एक पुस्तक का एक बटे पांचुवा भाग पड़ता है यदि फिर भी साथ प्रष्ट पढ़ने कोशिए से तो पुस्तक में कुल कितने प्रष्ट हैं तो इसमें टोटल प्रष्ट हैं 75 फर्स्ट इसका करेक्ट अंसर है नेक्स्ट कोश्चन में सरलतम रूप पुछा हुआ ह है जब इसको सोल करेंगे तो इसका करेक्ट अंसर आएगा थर्ड साथ बटे तेरा की वैली पूछी हुई है जब इसको सोल करेंगे तो इसका अंसर होगा फर्स्ट नेक्स्ट कोश्चन में माच इसकी डिबबी का आयतन पूछा हुए है तो वह हो गए 180 गन सेंटिमीटर नेक्स्ट में एक वर की परतेक बुजा की लंबाई में 15 परतिशत की वरदी कर दी जाए तो इसके छेतर फल में कितने परतिशत की वरदी होगी तो इसका करेक्ट अंसर है 2nd 22.5 परतिशत इसका करेक्ट अंसर 4th है 32.25 परतिशत नेक्स्ट है शांतिने रोमा और टीना के बीच एक अनुपात 3 के अनुपात में 40 टिकट डाक टिकट बाटे टीना को कितने डाक टिकट मिले उसको मिले 30 नेक्स्ट एक बेलना कार जार के आधार की परीद 132 cm है और उसके उचाई 25 cm है तो उसमें कितने लिटर पानी आ सकता है तो उसमें आ सकता है 34.65 लिटर नेक्स्ट कोस्ट ने दो संपूरक कोणों का अनुपात दिया हुए 2 अनुपात 3 तो कोणों का माप होगा वो होगा 22 डिगरी और 108 डिगरी नेक्स्ट है यदि दो गहनों के आयतनों का अनुपात 27 अनुपात 64 है तो उनके संपूर्ण प्रष्टे 6 रफल का अनुपात होगा वो गहनों अनुपात 16 नेक्स्ट को सोल करेंगे तो इसका अंसर होगा 5 डिवाइड बाई 8 नेक्स्ट 8 सेंटीमिटर लंबाई और 6 सेंटीमिटर चोड़ाई की एक आगज की सीट पर 2 सेंटीमिटर भुजा वाले कितने वर्ग बनाए जा सकते हैं तो यह है 12 थर्ड इसका करेंग्ट अंसर है यदि A की आए B की आए से 20 परतिशत कम हो तो B की आए A की आए से कितने परतिशत अधिक है वो भी 25 परतिशत 11 प्रेक्षणों का उसत 60 है यदि पर्थम 6 प्रेक्षणों का उसत 69 हो तो अंतीम 6 प्रेक्षणों का उसत 62 हो तो छटे प्रेक्षण का मान है तो यह होगा 66, 66 इसका correct answer है Next question है नाओं का अंता 66 है और उनका नुपात 5 नुपात 2 है तो वो दो संख्याए है वो होगी 110 और 44 next question को solve करेंगे तो इसका answer होगा 0.3 next question में series दी हुई है कि इसमें कौन सा पद 78 है तो वो होगा solve पद next question में 1 by under root 2 का मान पुछा हुए है तो इसका मान होगा third इसका correct answer होगा next दो संख्या 3-4 के अनुपात में है तथा इनका लगुतम समापर तक 84 है तो इन में से बड़ी संख्या कौन सी होगी वो होगी 28 एक संबहु बुज के आंतरी के कोनों का योग 1440 डिगरी है बुजाओं की संख्या कितनी है तो वो होगी 10 next question को solve करेंगे तो इसका correct answer होगा third पंदरा वर्षों में रवी की उम्र वर्तमान उमर की चार गुना होगी तो रवी की वर्तमान उमर क्या है तो वो है 5 वर्ष ग्यारा के गुनों जियात कीजिए यदि तीन कर्मागत संख्याओं का योग 363 है तो वो होंगे 110, 121 और 132 next question को solve करके इसका अंसर होगा second next में तो एक दिवगात समीकरण के मूल 2 वर्ते 3 और माइनस 1 वर्ते 2 है तो दिवगात समीकरण होगा तो वो इसका कर्यक्ट अंसर है second किसी आयत के एक विकरण तथा 6 तरफल की माप करमचे 25 cm तथा 168 cm हो तो आयत के लंबाई कितनी होगी वो होगी 24 cm एक सक उटर 54 km पर ती गंटा की चाल से एक मिनट में कितनी दूरी तै करेगा वो करेगा 900 meter नेक्स्ट एक संकू की उचाई और ती रेक उचाई करम से 21 cm और 28 cm है तो इसका आयतन क्या होगा इसका कर्यक्ट अंसर होगा third नेक्स्ट कोश्चन है निम्न में से किसे कोशी की अपरकरम में उर्जा मुदरा के रूप में जाना जाता है इसका कर्यक्ट अंसर है fourth ATP धातु का उप्योग सोलर सेल बनाने में करते हैं वो है सिलिकोन सुनहरा रेसा से अभिप्राय है पर्टसन धावन सोड़ा का रसाइनिक नाम है सोडियम कार्बोनेट कमरे के ताप पर कौन सी धातु दरव अवस्था में पाई जाती है वो है ब्रोमीन जिवानों को मारने के लिए जल में कौन सी गैस परवाहित करते हैं क्लोरीन वैस्क व्यक्ति में RBC का निर्मान होता है यह होता है अस्थी मज्जा में किन किन उद्योगों को संराइज उद्योग के रूप में जानते हैं इसका करेक्ट अंसर है B. सूचना प्रोध्योगी की Information Technology निमन में से कौन सा वर्ग जैव निमनी करण का है तो इसका करेक्ट अंसर है A और C घास, पुस्प और चमड़ा फलो के छिलके, केक और निम्बू का रस निमलिखित को सुमेलित कीजिए एक तरफ राजे दिया हुआ है और एक तरफ जल संग्रक्षन की विधी दी हुई है तो इसका करेक्ट अंसर होगा 3rd नेक्स्ट राकेट के संग्रक्षन के सिधांत पर कार्य करता है तो यह करता है सवेक के सिधांत पर पूरण विशुवयापी उशनता के लिए विविद ग्रीन हाउस गैसो का सापेचिक योगदान बढ़ते हुए करम में है इसका करेक्ट अंसर है 2nd विशुजल दीवस मनाया जाता है 22 मार्च को नई परजातिया बन जाती है यदी इसका करेक्ट अंसर है A और B जनन कोशिका के DNA में महतवपून परिवर्तन होता है युगमक में गुण सुत्रों की संख्या में परिवर्तन हो स्थानांत रित किर्शी को ब्राजिल में कहते हैं रोक का नभी के अरियक्टर में इंधन के लिए किस्ततों का उप्योग करते हैं यूरेनियम का सही विकल्प का चैन कीजिए तो सही विकल्प है फोर्थ विस्व में जल की कुल मातरा नियत है कौन सा पद कारवन चक्र में सम्मिलित नहीं है तो है वाशपुत सर्जन लेन्स छमता की SI1 है वो है डाई आप्टर सुक्षम जी वो द्वारा मर्त पादपो पर किरिया करने से बनता है हूमस कौन सा कोशी कांग स्वैम का डियन्ने रखता है इसमें सेकिंड और थर्ड ये दोनों ही सही है बायो गैस का मुख्या गटक है मिथेन नेक्स्ट में दो कोलम दिया हुए जिनको कि सुमेलित करना है इसका करेक्ट अंसर होगा फोर्थ नेक्स्ट है अमर बेल उधारन है ये उधारन है पर जीवी का किस जीव के दुआरा वर्मी कंपोस्ट बनाया जाता है ये बनाया जाता है केच्चुए के दुआरा नेक्स्ट है किस हार्मोन के निर्मान के लिए आयोडी नावशक है ये है थाईराकसिन निम्न में से कौन सी बिमारे जीवानु जनित नहीं है तो है इन्फ्लिरंजा इसमें पाई जाती है मेगनेशियम आई होप ये वीडियो आपके लिए हलपफुल होगी अगर आप एच्टैट, सीटैट, नेट या किसी कंपिटिशन एक्जाम की तयारी कर रहे हैं तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं थैंक्स फर वाचिन मैं वीडियो